वंदे मातरम दोस्तों, नमस्कार। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है प्यारे साथियों आपके अपने YouTube channel Competition Guru में। तो क्लास लाइव हो चुकी है, आवाज सभी को आ रही है, एक बार फटाफट से बता दें सभी और लाइव आ जाएं जल्दी से, सेशन को शेयर कर दें। प्रीति विश्वकर्मा, मनीष, मोहित, आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, जो क्लास है वो आज कई दिनों में हो रही है हमारी। कौन सी क्लास? जो रीजनिंग की क्लास है। बाकी आपकी जीएस की या अलग क्लासेस रेगुलर चल रही हैं। केवल अगर बात करें जीएस, अ, रीजनिंग की प्रैक्टिस की, तो ये आपकी कई दिनों में आज क्लास लाइव हुई है, ठीक है। मोहित जी, संदीप जी, आप सबका मोस्ट welcome है। राधे राधे, राम राम, नमस्कार, वंदे मातरम। चलिए, तो आज हम आपके लिए क्या नया लेकर के आए हैं या क्या आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, इस बात पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं, फिर उसके बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं, ज्यादा देर नहीं लगाते हुए। तो दोस्तों अगर आप लोग SSC GD की तैयारी कर रहे हैं या यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके यूट्यूब चैनल पर एक नया बैच हम बिल्कुल फ्री बैच लेकर के आए हैं, योद्धा बैच, ठीक है। ये एब्सोल्युटली फ्री आपके लिए रहेगा आपके अपने यूट्यूब चैनल Competition Guru में। तो इस Competition Guru का जो लोगो है वो ये है, ठीक है। इस पर आप डेली इसको रात को 8 बजे फ्री क्लास को देख सकते हैं। ये टाइम है आपकी क्लास का, डेली रात को 8 बजे का। उसके बाद आज जो है वो रीजनिंग का पहला ही चैप्टर है, एनालॉगी टेस्ट। ये इसको एनालॉगी टेस्ट को हिंदी में सादृश्यता परीक्षण भी कह देते हैं। तो हमारे पास जो टारगेट है वो है 45 दिन का। 45 दिन का टारगेट है, हम 45 चैप्टर कंप्लीट करेंगे। तो ये आपकी लगभग 1 घंटे की प्रत्येक दिन क्लास होगी और जोरदार तरीके से हम चीजों को समझते हुए करेंगे कवर, ठीक है। तो आपके जो चैट हैं वो मैं लगा लेता हूं, उसके बाद आगे देखेंगे। इमरान मलिक, गुड इवनिंग। इमरान मलिक कौन से देश चले गए थे भाई? चलो ये धमाकेदार ट्रिक के साथ हम स्टार्ट करते हैं आज की पहली क्लास को, ठीक है। पहली क्लास को तो ध्यान से आप लोग आंसर करने का प्रयास कीजिएगा सभी। देखो पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ध्यान से देखिए। आपसे कह रहा है रेप्टाइल्स को क्रोकोडाइल कहा गया है, यानी कि सरीसृप को मगरमच्छ कहा गया है। तो निम्न में से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो इसमें मैच कर रहा है? फटाफट आप लोग आंसर दीजिए जल्दी से, बताओ जल्दी से, आप भी बताइए।
क्या बताऊँ?
तो यही देख लो ना, जल्दी फटाफट बताइएगा।
देखिए आपसे कह रहा है कि उभयचर कौवा, मछलियां जल से संबंधित हैं, स्तनधारी बाघ है या कंगारू मोलस्क है। इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है क्या होगा, फटाफट बताइएगा। ऑप्शन बी नहीं, गलत है। और बताइए, फटाफट बताइए। देखिए जिस प्रकार से मैं बात करूं सरीसृप, सरीसृप सरीसृप वो लोग वो होते हैं जो जानवर जो रेंगते हैं, जैसे छिपकली है, जैसे सांप है, जैसे मगरमच्छ है, ये सब रेंग करके चलते हैं तो इनको कहते हैं सरीसृप। अगर मैं बात करूं सरीसृप मतलब मगरमच्छ सरीसृप है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो टाइगर होता है, बाघ, ये स्तनधारी होता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी नहीं है, ऑप्शन नंबर क्या है, option number C correct answer है। तो हम चलेंगे सी के साथ। वेरी गुड, चलें आगे। एक बार सभी स्टूडेंट शेयर कर दीजिए। आगे देखिए नेक्स्ट, अगला खूबसूरत सा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। उस युग्म का चयन करें जो शब्दों का मूल युग्म में व्यक्त किए गए समान संबंध को सबसे अच्छी तरह दर्शाता है। सिस्मोग्राफ भूकंप से संबंधित है, तो इसका आंसर आप दीजिएगा कौन सा करेक्ट आंसर होगा। और आप सबके बेहतर भविष्य के लिए Competition Guru यूट्यूब और एप्लीकेशन के माध्यम से एक नई योजना स्टार्ट की गई है, ये कह सकते हैं हम। आज क्लास रुक रही है क्या? एक बार बताना क्लास रुक रही है क्या? तो एक नई नई मुहिम आपके लिए लेकर के आए हैं। आप जो कमेंट कर रहे हैं इस सेक्शन में सबसे ऊपर एक पिन हो रही होगी, एक लिंक, उस लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं। उस लिंक पर क्लिक करके अपनी प्रेजेंट आप लगा सकते हैं। और अगर आप वहां से क्लिक करके प्रेजेंट लगाते हैं तो आपका जो प्रेजेंट है वो हमारे पास आ जाएगा। और डेली आकर के आप अगर प्रेजेंट लगाते हैं अपनी उस लिंक पे क्लिक करके, तो जो स्टूडेंट रेगुलर रहेंगे इन 45 के 45 क्लासेस में, उनके लिए हमारे पास कुछ ना कुछ ऑफर रहेंगे, कुछ ना कुछ नया रहेगा उन स्टूडेंट के लिए। उनके नाम हम आकर के यहाँ पर लाइव अनाउंस करेंगे और जो भी हमसे हो सकेगा उन स्टूडेंट के लिए पूरी मदद करेंगे। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो बताइए क्वेश्चन नंबर दो का। सिस्मोग्राफ भूकंप को मापने के लिए इस्तेमाल, उसकी तीव्रता को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो उसी प्रकार इसका जो करेक्ट आंसर है, अगर मैं बात करूं दोस्तों वर्षा की, तो वर्षा को मापने के लिए ओडोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, option number D, very good. चलो बढ़िया, आगे देखिए अगला क्वेश्चन।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, फटाफट आंसर करिए भैया, जल्दी से बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से लाइक वाइक कर दीजिए। आज कई दिनों में क्लास लाइव हुई है तो भाई आप स्टूडेंट जुड़ ही नहीं रहे। रेगुलर क्लास हमारी होगी आज के बाद से, आपको दिक्कत नहीं होगी। मैं किसी और काम में व्यस्त था, आपको पता है GS Special का बैच आया हुआ था, वहां पर थोड़ा सा मैं व्यस्त था। ये लिंक नहीं दिख रही आपको, जैसे आपने भाई यहाँ पर ये चैट सेक्शन खोला हुआ है तो यहाँ पे जो हमारी चैट चल रही है, ऊपर इस लिंक पे क्लिक करोगे, लिंक पे क्लिक करने पर आपको एक इस तरीके से बस पांच सेकंड का काम है, आपको प्रेजेंट लगानी है इसमें। कहाँ गया भैया? हाँ, इसमें नेट स्लो है थोड़ा सा, आप देख लेना उसमें क्लिक करके। जैसे ही क्लिक करोगे आप तो पांच सेकंड का काम है, हेलो हाय कुछ भी लिख करके आप प्रेजेंट लगा सकते हैं, पी लिख करके प्रेजेंट लगा सकते हैं। फिर आप रेगुलर अगर रहेंगे तो कुछ खास आपके लिए रहेगा हमारे पास। आपसे कह रहा है फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज से संबंधित है, तो यानी आवृत्ति आपकी हर्ट्ज से संबंधित है, तो कौन सा ऑप्शन है इसका करेक्ट होगा? क्वेश्चन नंबर हमारे पास है थर्ड, तीसरा नंबर का क्वेश्चन है। हम्म ये दोस्तों <clears throat> जो यूनिट होती है, जो मात्रक होता है आवृत्ति का, वो होता है क्या? हर्ट्ज, हर्ट्ज। तो इसी प्रकार से अगर मैं देखूं यहां पर तो ऊष्मा का जो मात्रक है वो क्या है? जूल। हीट का जो मात्रक है वो क्या है? जूल। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम लोग चलेंगे, ऑप्शन नंबर डी के साथ हम लोग चलेंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला खूबसूरत सा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, रविवार बृहस्पति से संबंधित है, बृहस्पतिवार से, तो आपसे कह रहा है शुक्रवार किससे संबंधित होगा? संडे थर्सडे से संबंधित है, तो फ्राइडे का करेक्ट आंसर क्या होगा? फटाफट बताइए। सभी लोग लाइक कर दें सेशन को एक बार जल्दी से। हम्म बताओ जल्दी आंसर क्या होगा। Sandeep Kumar very good, Manish भाई वेरी नाइस, गुड आंसर। देखो ध्यान दो, यहां जैसे संडे है, है ना, संडे से अगर आप थर्सडे तक जाते हैं तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे, तो कितने दिन प्लस करके गए आप? चार दिन प्लस करके गए हैं यहां पर। और फ्राइडे से भी अगर चार दिन प्लस कर दोगे आप, सैटरडे संडे मंडे ट्यूसडे, तो मंगलवार आंसर होगा option number B. Option number B के साथ चलेंगे तो आप लोगों के मोस्टली स्टूडेंट के करेक्ट आंसर है बी। वेरी गुड। सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर दें भैया, जल्दी से सेशन को कर दें शेयर फटाफट से। वेरी गुड। ए को लॉक करें, नहीं, इसका करेक्ट आंसर बी होगा, बी। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर है बी। नेक्स्ट, अगला खूबसूरत सा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसका आंसर कीजिए आप लोग।
आप सबसे मेरा विनम्र निवेदन है कि आप लोग शेयर कर दीजिए। और आज जीएस की क्लास फ्री यूट्यूब पर नहीं होगी, एप्लीकेशन पर 9 बजे होगी जियोग्राफी की क्लास, जिसमें हम यूनिवर्स पढ़ेंगे। और आज आप सब लोगों के लिए फ्री क्लास रहेगी यूट्यूब पर, ठीक है, उस पर एप्लीकेशन पर। तो आज आप एप्लीकेशन पे फ्री क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर कल उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो चार सौ निन्यानवे रुपए जेब से निकालने पड़ेंगे, सीधे हाथ से निकाल करके दक्षिणा देनी पड़ेगी, तभी कर पाओगे। आगे क्या कह रहा है आपसे? आपसे प्रश्न कह रहा है कि जापान संबंधित है येन से, येन वाई ई एन, यानी कि जापान रिलेटेड है किससे? येन से। तो आपसे पूछ रहा है अब आगे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट बताइएगा जल्दी से। जापान की मुद्रा है येन, जापान की मुद्रा येन है, तो आपसे कह रहा है फिर कौन सा करेक्ट है? बेल्जियम की डॉलर है, नॉर्वे की यूरो है, इटली की पाउंड है, म्यांमार की क्वात है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से देखिए। मनीष कुमार गलत हो गया, कोई बात नहीं। पुष्पेंद्र कुमार वेरी गुड। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे बच्चे, म्यांमार की जो मुद्रा है उसको कहते हैं क्वात। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number D. Very good. एक बार सभी लोग सेशन को शेयर करें भाई जल्दी से। और फिर अगला खूबसूरत सा प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, देखिए और आंसर कीजिए इसका, बताइएगा करेक्ट आंसर क्या है। आपसे कह रहा है बत्तख को बेडल कहा गया है, डक रिलेटेड वेडल्स। तो अब कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, फटाफट आंसर दीजिए आप लोग जल्दी से दीजिए फटाफट आप भी। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चे फ्रॉग लीप्स, इसकी जाति से संबंधित हो गया। Option number C correct answer हो गया। फ्रैग को कहें, फ्रॉग को कहेंगे, मेंढक को लीप्स कहेंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। ध्यान रखना एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो एग्जाम में पूछा नहीं जा सकता या ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ नहीं है, तो हम वही क्वेश्चन आपके लिए लेकर के आएंगे जो बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये 45 क्ला-, क्लासेस आपके लिए एकदम रामबाण क्लासेस होंगी, तो एक भी क्लास को छोड़ना नहीं है, डेली क्लास को अटेंड करना है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, आप इसका आंसर कीजिए फटाफट से। देखिए आपसे कह रहा है कि प्रमाणिक यानी कि जेन्युइन, कहते हैं ना कि प्रमाणिक है, जेन्युइन है, जेन्युइन है, अप्रमाणिक स्पुरियस, तो इसका अगर रिलेशन बताइए क्या होगा भाई, जल्दी से बताएं फटाफट बताओ इसका आंसर क्या होगा। हाँ भाई, आप कोई चीज प्रमाणिक है मतलब जेन्युइन है, अब उसका अपोजिट है अप्रमाणिक है, जिसका कोई पता ही नहीं है क्या है, प्रमाण ही नहीं जिसके, तो इसलिए ये अपोजिट है, विपरीत है। तो अब इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है क्या होगा, फटाफट बताइए क्या होगा। चलो जल्दी से देखिए, क्लास का टाइम डेली 8 बजे है रात को।
गुरुजी मेरी अटेंडेंस नहीं लग रही, अटेंडेंस नहीं लग रही, चलो ट्राई करिए, अगर नहीं लग रही है तो डेली लगेगी, आप चिंता मत करो। जिनकी रेगुलर रहेगी उनको देंगे हम फॉर्च्यूनर गिफ्ट में देंगे। हमारे एक चाचा जी हैं, उनकी दुकान है एक, है ना, खिलौनों की, और वहां पर छोटी छोटी फॉर्च्यूनर मिलती हैं। कितने रुपए की दे रहे हैं वो अभी? ढाई सौ रुपए की देते हैं, वो गिफ्ट करेंगे आपको, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी है, यानी आज्ञाधीन, आज्ञाधीन दुराग्रही, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख करके घबराना नहीं है, प्रत्येक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब देखो आप सोचो कि सर ऐसे क्वेश्चन क्यों नहीं लाए, दिन का रात से संबंधित है, तो बताओ सुबह का किससे होगा? तो मेरे दोस्तों ऐसे प्रश्नों को तो खुद भी कर लोगे। ये वो प्रश्न है, ये वो प्रश्न है जो आपके जेन्युइन प्रश्न है, प्रमाणित प्रश्न है, प्रमाणिक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। सर इस बार यूपी दरोगा बनने दो, बन जाओ जल्दी से भैया, भगवान तुम्हारी जुबान पर एकदम सरस्वती माता बैठा दे। देखो फूल चमेली से संबंधित है, ओए होए, चमेली होता है फूल, तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है फिर क्या है। पेंसिल ज्यामिति से संबंधित है या अंकगणित परिकलक से संबंधित है, कैलकुलेटर से, फल पत्तियां से संबंधित है या रंग नीले से संबंधित है। तो कितना आसान सा प्रश्न है, प्रत्येक स्टूडेंट इसका आंसर इजीली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो जिस प्रकार फूल क्या है, चमेली का फूल होता है, ठीक है, रंग का ही कलर क्या होता है, वो होता है भैया नीला, नीला एक कलर है, और इसी प्रकार से फूल क्या है, एक चमेली एक फूल है और नीला एक रंग है। बात समझ में आ गई? तो ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर दो एकदम धांसू तरीके से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए भैया आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, आप फटाफट आंसर कीजिए मेरे दोस्त। आपसे कह रहा है सोराइसिस त्वचा से संबंधित है, तो रिकेट्स किससे संबंधित है बताओ। सोराइसिस लाइक त्वचा यानी स्किन, तो रिकेट्स रिलेटेड टू क्या होगा इसका आंसर बताओ, फटाफट बताओ फटाफट। हाँ ये एक रोग है, रोग सोराइसिस जो है वो त्वचा का रोग होता है, ठीक है। तो उसी प्रकार कह रहा है कि जो रिकेट्स होता है वो किसका रोग होता है, कहां पर किस में होता है वो रोग? जी बिल्कुल, तो इसका करेक्ट और सुंदर और एकदम बेहतरीन क्वेश्चन क्या होगा, ऑप्शन नंबर होगा, देख लो जरा, यहां कह रहा है कि भैया रिकेट्स होगा हड्डियों से संबंधित, बोन्स, ऑप्शन नंबर ए। तो देखते हैं किस किस के सही है। अटेंडेंस मार्क हो गई आयुष की, ओके वेरी गुड। चलिए साक्षी दीपक वेरी गुड, बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
देखिए नेक्स्ट, देखिए अटेंडेंस जो है ना, ये लगाने का सबसे इंपॉर्टेंट काम ये रहेगा कि आप में और हम में थोड़ा सा अटैचमेंट रहेगा, ठीक है। आप लोग अटेंडेंस लगाएंगे तो आपका जो नाम है हमारे पास आ जाएगा और हम उनको अनाउंस करेंगे। जैसे टॉप स्टूडेंट होंगे जो 45 के 45 दिन आएंगे तो उनको हम गिफ्ट देते रहेंगे कुछ ना कुछ, किसी को बैच दे दिया, किसी को प्रैक्टिस सेट फ्री दे दिया, है ना, या किसी को हमने कुछ और फ्री कर दिया, जैसे नोट्स वगैरह होते हैं हमारे, तो ये चीजें आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। अब देखिए यहां पर मुद्रा शास्त्र सिक्के से संबंधित है, ठीक है, यानी दोस्तों मुद्रा शास्त्र जो होता है वो सिक्के से संबंधित है। तो अब इसका जो रिलेटेड क्वेश्चन है इसका आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 10 का, फटाफट बताइएगा। मुद्रा शास्त्र का संबंध जिस प्रकार सिक्कों से है उसी प्रकार अर्थ विज्ञान का मृदा से गलत, वर्गीकरण विज्ञान का जीवाश्म से नहीं, मानव शास्त्र का मनुष्य से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, correct answer हो जाएगा। Very good, option number C, बहुत सुंदर। आशा यादव कह रही है हमें क्या दोगे, तुम्हें हेलीकॉप्टर गिफ्ट करेंगे, हेलीकॉप्टर, ठीक है। आज ही देख के आया हूं, उनकी दुकान पे बाहर टंगा हुआ था, ठीक है, उसे गिफ्ट करूंगा, चिंता मत करो। चालीस रुपए का दे रहे हैं, बस पंखड़ी घूमती है उसकी, और कुछ नहीं। इसका आंसर दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर है, क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है देखो जरा। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, जिस प्रकार से बेसबॉल डायमंड से संबंधित है, ठीक है, चलो उसी प्रकार आपसे कह रहा है कि बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, फटाफट बताइएगा, जल्दी से बताइएगा। हाँ, तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी। गलत है यार ऑप्शन नंबर सी तो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अरे जितना हमें दम है उतना ही तो देंगे। अब अगर तुम्हें हम ओरिजिनल हेलीकॉप्टर दे देते तो तुम्हारी छत के ऊपर हम ओरिजिनल लेके नहीं घूम रहे होते हैं, फिर लाइव क्लास ले रहे होते हैं, हंगामा कर रहे होते आप सबकी छत के ऊपर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, कर्लिंग रिलेटेड रिंक, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए मेरे दोस्त, नेक्स्ट ये रहा। अब इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा। किसान झोंपड़ी से संबंधित है, तो उन्नाद उम्मादी उम्मादी उन्मादी किससे संबंधित है, उन्मादी, हम्म उन्मादी क्रेजी, क्रेजी मतलब एक टाइप से ये कह सकते हैं कि थोड़ा सा दिमाग से हिला हुआ व्यक्ति हो, हिला हुआ भी नहीं कह सकते एक तरीके से। यूपी पुलिस का बैच कैसे खरीदें? देखो, सबसे पहला तो आपको शीर्षासन मुद्रा में खड़ा होना पड़ेगा। यानी शीर्षासन मुद्रा मतलब कि आपके पैर ऊपर होने चाहिए और सर होना चाहिए नीचे, दोनों हाथ आपके नीचे हों, पैर दोनों ऊपर हों। और फिर मोबाइल लीजिए अपना और प्ले स्टोर खोलिए। मोबाइल भी उल्टा ही पकड़ना पड़ेगा आपको। और Competition Guru ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें पेड कोर्स में जाइए और वहां पर ऑप्शन है यूपी पुलिस का बैच लेने का, आप आराम से ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? किसान झोपड़ी से संबंधित है, तो जो क्रेजी होता है वो मनोचिकित्सालय से संबंधित है। Option number C correct answer हो जाएगा। ठीक है सर, मेरा फोन उठा लीजिए। भाई फोन अभी मत कीजिए, नहीं तो ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे। तुम्हें पता है हम क्लास ले रहे हैं, फोन नहीं उठाएंगे इस बीच। क्लास खत्म होने के बाद दस बजे क्लास खत्म होगी तब उठाना। इसका आंसर बताइए आप लोग क्या करा है। मिस मिस्र काहिरा, तो केन्या। मिस्र एक जगह है, नाम सुना है आपने मिस्र? तो मिस्र नाम सुना होगा भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है। तो जिस प्रकार मिस्र की राजधानी काहिरा है, काहिरा, ठीक है, इजिप्ट, इंग्लिश में बोलेंगे इसको इजिप्ट, इजिप्ट की कैपिटल है कायरा। तो आपसे ये पूछ रहा है कि बताइए केन्या की जो कैपिटल है, केन्या की, वो क्या है, जल्दी से बताओ। देखो पुष्पेंद्र कुमार कह रहे हैं कि आप कहां से हो नीलम जी, कभी हमारे नाम के बाद भी जी लगा लिया करो नीलम जी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? नैरोबी। नैरोबी राजधानी है केन्या की, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर इसका सी सही आंसर होगा। चलिए अगला खूबसूरत सा नगमा आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। तो देखिए इसका आंसर आप लोग बताइए। एक बार सेशन को शेयर कर दें सारे स्टूडेंट, सभी लोग शेयर कर दें। सर वहां पर टीचर भी उल्टे होकर के पढ़ाएंगे क्या? हाँ बिल्कुल, बस आपको अपना फोन उल्टा करके पकड़ना है, टीचर आपको उल्टे दिखाई देंगे। हम तो अब भी उल्टे होकर के पढ़ा रहे हैं, आपने मोबाइल उल्टा पकड़ा हुआ है इसलिए आपको सीधे दिख रहे हैं। आप अपने फोन को उल्टा करके देखिए, हमारी टांगें अब भी ऊपर हैं, है ना जी। तो चलिए इसका आंसर क्या होगा? ऑन्कोलॉजी कैंसर से संबंधित है, तो इसका कौन सा आंसर करेक्ट होगा फटाफट बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, चौदह नंबर। ऑन्कोलॉजी कैंसर से संबंधित है, कैसे?
देखिए यहां पर जिस प्रकार से ऑन्कोलॉजी को कैंसर का अध्ययन किया जाता है, कैंसर का जो अध्ययन होगा उसकी जो स्टडी होगी वो किस में होगी, तो आप ध्यान रखेंगे ऑन्कोलॉजी में होगी कैंसर की स्टडी। दूसरा आप देख रहे हैं यहां पर कि भाई ऑप्शन नंबर ए है हमारा जो कि माइकोलॉजी है, उसमें फंगी की जो है क्या होगी, स्टडी होगी। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, ऑप्शन नंबर हम चलेंगे ए के साथ, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके चलो, बहुत सुंदर बहुत सुंदर बहुत सुंदर। नेक्स्ट, अगला खूबसूरत सा नगमा आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्या कह रहा है देखिए, प्रश्न कह रहा है आपसे कि ध्वनि प्रतिध्वनि से संबंधित है, यानी साउंड रिलेटेड टू इको। तो अब इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, एक बार पढ़ लो ना, पढ़ने के लिए थोड़ा सा समय तो चाहिए आपको, ठीक है। हाँ, जैसे ध्वनि में इको होती है उसी प्रकार से आप इसका आंसर दीजिए, क्या होगा करेक्ट आंसर। तो गुरुवर इसका जो करेक्ट आंसर होगा, दृष्टि आंख की पुतली नहीं, गलत है। उसके बाद कह रहा है प्रसन्नता एहसास से संबंधित है, प्रकाश परावर्तन, लाइट में रिफ्लेक्शन होता है, option number C correct answer है। तो देखें किस किस के सही है। यहां पर मनीष भाई के करेक्ट आंसर है। सर आज बहुत रॉन्ग जा रहे हैं, जेन्युइन क्वेश्चन लूंगा, जेन्युइन जो आपको सीखने को मिलेंगे, इन क्लासेस को करोगे जहां गलतियां करते हो उनको सुधारोगे, ठीक है। या ये क्वेश्चन नहीं लेके आया कि भैया आसान आसान तीस पैंतीस क्वेश्चन चैप्टर में करा दीजिए, चैप्टर खत्म। चैप्टर यहां पर वो चैप्टर हैं जो कि आपको सारे क्वेश्चन नए देखने को मिलेंगे, और आप ध्यान से जब देखोगे, इनको ऑब्जर्व करोगे, चाहे गलती आंसर करो पर करो, ठीक है ना, चाहे गलती करो पर करो। चलो नेक्स्ट, अगला खूबसूरत सा क्वेश्चन। एक सेकंड रुकिएगा, हल्का सा मैं इस पे पॉज करता हूं वीडियो को, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि वीडियो मेरी वहां पर पॉज हो रही है हल्के हल्के। एक सेकंड, चलो इसका आंसर करो फटाफट। आपसे कह रहा है मिस्र काहिरा से संबंधित है, तो आगे आप देखिए ये क्वेश्चन दूसरा है, वो नहीं है जो आप सोच रहे थे, ये दूसरा है। तो मिस्र की राजधानी काहिरा है, तो उसी प्रकार से अब देखो आयरलैंड की जकार्ता, ब्रुसेल्स की बेल्जियम, या कनाडा की प्राया, या ऑस्ट्रिया की वियना। तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 16 का। फटाफट से देखिए और बताइए।
Option number D Sakshi Goswami का आंसर करेक्ट आ रहा है। और पीडीएफ सेंड करो जी, पीडीएफ इसकी टेलीग्राम पे मिल जाएगी, Competition Guru नाम से टेलीग्राम है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? वियना। ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया एक अलग कंट्री है, इसकी जो कैपिटल है वो है वियना। ओके, चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो भैया, आपसे बोल रहा है कि खगोलविद वैधशाला से संबंधित है, यानी कि एस्ट्रोनॉमर लाइक ऑब्जर्वेटरी। तो आपसे कह रहा है फिर कौन सा आंसर होगा? वैधशाला, खगोलविद वैधशाला से संबंधित है जी। खगोलविद जो होते हैं वो कार्य करते हैं किसमें? वैधशाला में। तो अब आपको बताना है, आपको बताना है कौन सा आंसर करेक्ट है। मैंने ये तो बता दिया खगोलविद वैधशाला में काम करते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चे? क्या आपके मैकेनिक फील्ड में काम करते हैं? नहीं, गलत। पंसारी रेस्टोरेंट में काम करते हैं? गलत। ब्यूटी पार्लर में ब्यूटिशियन काम करते हैं, ब्यूटी ब्यूटिशियन काम करते हैं। वैज्ञानिक प्रयोगशाला में काम करते हैं, ब्यूटिशियन ब्यूटी पार्लर में काम करते हैं। उल्टा कह दिया इसने, ठीक है भाई, आपसे उल्टा कह दिया कि ब्यूटी पार्लर में ब्यूटिशियन नहीं, ब्यूटिशियन ब्यूटी पार्लर में काम करते हैं, क्योंकि खगोलविद वैधशाला में काम करते हैं। तो वैज्ञानिक प्रयोगशाला में काम करते हैं, ये ऑप्शन सही है इसका, option number D. Option number D के साथ चलेंगे, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा इसका, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे हम। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्त, इसका आंसर करो आप, फटाफट आंसर करो जल्दी से। Good evening, good evening, good evening. सभी लोग डेली आना है सभी को भैया, क्लास में डेली अटेंडेंस लगानी है, डेली आना है, क्लास को डेली एंजॉय करना है भाई, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है, गैल्वेनोमीटर बिजली से संबंधित है, तो एनीमोमीटर किससे संबंधित है? जल्दी से बताओ। ये सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, ये मत सोचिएगा भाई, बता रहा हूं फिर से, ये सभी ऑलरेडी एग्जाम्स में आए हुए प्रश्न है, पहली बात। दूसरी बात, ये वो प्रश्न नहीं है जो आप रेगुलर पढ़ते रहते हैं, वो प्रश्न बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रश्न हैं आपके जेन्युइन प्रश्न। आठ बजे से क्लास लगती है डेली, आठ बजे से रात को आठ बजे मुलाकात करो हमसे, पहले सेशन को लाइक करो फिर मुलाकात करो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है एटीन, आंसर आपको बताना है इसका क्या होगा।
हाँ, तो यहां पर गैल्वेनोमीटर जो होता है उससे बिजली को मापा जाता है, तो एनीमोमीटर से क्या मापा जाएगा भाई, जल्दी से बताओ। एनीमोमीटर, तो इसमें क्या वायु की गति यानी पवन की गति, wind speed, option number C इसका करेक्ट आंसर होगा। देखते हैं कौन कौन आंसर दे रहे हैं। जय हिंद भाई, सब न्यू क्वेश्चन है यार, सारे के सारे क्वेश्चन नए क्वेश्चन है आपको, ठीक है। तो ऐसे ही क्लास में उसी में आने में फायदा है जहां कुछ नया सीखने को मिले, और जहां पुराने कोई रिवीजन करते रहो क्या फायदा, वो तो आता ही है आपको, ठीक है। जो आता है उसको सीखने की जरूरत ही नहीं है, वो तो आता ही है, कुछ नया सीखिए। देखो अगला प्रश्न ये रहा, ऑस्ट्रिया यूरोप से संबंधित है, यानी आप जानते हैं कि ऑस्ट्रिया जो देश है वो यूरोप कंट्री है, तो कनाडा दक्षिण अमेरिका का है, नीदरलैंड अफ्रीका का है, न्यूजीलैंड ओशियानिया का है, या बेल्जियम आपका उत्तरी अमेरिका का है। तो करेक्ट आंसर इसका आपको बताना है फटाफट से। जियोग्राफिकल है, हाँ जो भी है आप इसका आंसर कीजिए। ये भी जियोग्राफिकल आंसर क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 19। ऑस्ट्रिया यूरोप महाद्वीप में स्थित है, बिल्कुल। तो आपसे बताना है नेक्स्ट कौन सा होगा फटाफट से। देखो यह आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो हमारा एशिया है उसके नीचे एक और एक और महाद्वीप हुआ करता था ओशियानिया, तो न्यूजीलैंड उसी का हिस्सा है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखना जीवन में कभी भी न्यूजीलैंड आएगा तो ओशिनिया लगाएंगे आप इसका आंसर, ठीक है। Option number C correct answer हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसका आंसर करो फटाफट जल्दी से। क्वेश्चन नंबर है 20, आपसे क्या कह रहा है, जिस प्रकार ईरान संबंधित है किससे, रियाल से, तो आगे के ऑप्शन बताने, यानी कि आप जानते हैं ईरान की जो करेंसी है, ईरान की जो मुद्रा है वो रियाल है, उसी प्रकार से आगे इसका आंसर देना है। रूस की रूबल है, लाओस की यूरो है, इंडोनेशिया की डॉलर, जापान की बहत। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दीजिए फटाफट, देखता हूं कौन कौन आंसर करेक्ट कर रहे हैं। ए आंसर दे, दे रही है पूनम, सम्राट का भी ए आंसर है, वेरी गुड सम्राट। पूजा, साक्षी गोस्वामी का करेक्ट नहीं है, इसका ए आंसर करेक्ट होगा। रसिया की जो जो करेंसी है वो रूबल है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है। चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला खूबसूरत सा नगमा आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न नंबर है ट्वेंटी फर्स्ट, क्या कह रहा है, विनम्रता अभिमान से संबंधित है, तो सभ्य किससे संबंधित है, ठीक है, फटाफट से आंसर देना है आपको, बताओ।
मनीष कह रहे हैं गुरुजी मेरा भी करेक्ट था, बहुत बढ़िया, आपका करेक्ट था, अच्छी बात है। आज वीडियो ना हल्की सी लैग कर रही है, I think मुझे ऐसा लग रहा है कि लैग कर रही है वीडियो आज। अब किसी कोई टेक्निकल इशू है किसी चीज में, अब या तो कैप्चर कार्ड में है या कैमरा में है या लैपटॉप में है या डेस्कटॉप में है, I don't know. इसको मैं चेक कराऊंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। तो अभी आपकी क्लास नौ बजे से होगी, आपकी जियोग्राफी की क्लास जो कि एप्लीकेशन पे होगी, आज उसको फ्री करा देंगे, ठीक है, केवल आज आज के लिए। तो अगर आप इच्छुक हैं तो आराम से देखिएगा, उस फ्री क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा, अन्यथा कल से फिर वो पेड रहेगी। तो आप देखो यहाँ से विनम्रता, हम्बल, हम्बल जो होता है, हम्बल मतलब होता है रिक्वेस्ट, या हम्बल कहते हैं बड़ा विनम्र आदमी है, बड़ा सभ्य व्यक्ति है, बड़ा अच्छा व्यक्ति है। और अभिमानी कौन होता है? अभिमान जो नाक फुला के घूमेगा इधर से उधर, यानी उसको अपने ऊपर बहुत अभिमान होगा कि मैं ये, ये मैं वो, जबकि दुनिया में कोई भी ये वो नहीं है, किसी को भी अभिमान नहीं होना चाहिए अपने ऊपर, चाहे वो कुछ भी हो, ठीक है। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर है सभ्य का विपरीत आपको देखना है विलोम, सभ्य का भद्र, जंगली, कोमल या नेक, बताओ कौन होगा भाई? जंगली तो होगा, जंगली हम कहते हैं ना सभ्य आदमी है, अरे बड़ा जंगली है भाई सागर तू तो, है ना, बड़ा जंगली है, जंगली तो है सागर, क्या नाम है उसका, सागर, समर, समर जंगली। <laughs> तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वाइल्ड जंगली से संबंधित है, इसका सभ्य का अपोजिट है ये, ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो भैया, कह रहा है आपसे बोनेट कार से संबंधित है, बोनेट, बोनेट, बोनेट कार से संबंधित है। बोनेट, बोनेट जानते हो क्या होता है बोनेट? क्यों भाई बोनेट जानते हो बोनेट? अब ये नाम थोड़ा सा ऐसा लिख रहा है बोनेट, तो आपको क्लियर नहीं हो पा रहा होगा। बोनेट होता है जो गाड़ी का जो ये आगे का हिस्सा होता है ना, ये वाला यहाँ, ये जहाँ इंजन रखा होता है इंजन, इसके ऊपर की एक खिड़की टाइप की होती है, ये ऊपर खुल जाती है, ठीक है, ये ऊपर खुल जाती है, यहाँ से ऐसे करके लगा होता है, जिसके आगे दो लाइटें बड़ी खूबसूरत सी होती हैं गाड़ी में, तो ये होता है बोनेट। तो कार का ही तो हिस्सा है बोनेट, तो उसी प्रकार से वायु हवाई जहाज का हिस्सा है ना, रसोई घर का हिस्सा है बिल्कुल, वाहन चालक का नहीं, पार्क बच्चे का नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। प्रत्येक क्वेश्चन को समझ करके करिए।
चले आगे बढ़े, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो भाई, भूटान थिम्पू से संबंधित है तो नाइजीरिया किससे संबंधित है? नाइजीरिया बताओ सर, आपके पास और कौन है? हम्म इसका आंसर क्या है भाई? भूटान की जो राजधानी है वो क्या है? थिम्पू। तो यहां पर आपसे कह रहा है कि भैया नाइजीरिया की राजधानी क्या है, जल्दी से बताओ नाइजीरिया की राजधानी क्या है? ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं सभी, गलत सी है, गलत गलत है सी। अंजलि शर्मा का करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर होगा इसका बी, अबूजा, अबूजा सीमेंट, ठीक है, ये राजधानी है नाइजीरिया की। ओके चलिए भैया आगे देखिए, लाइक कर दीजिए, तोड़ दीजिए लाइक के बटन को फटाफट से। अगला खूबसूरत सा नगमा आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से आंसर कीजिएगा इसका, करो भाई इसका आंसर क्या होगा। मस्कट गलत है यार। देखो आपसे कह रहा है कि मुक्केबाजी रिंग में की जाती है, की जाती है ना रिंग में, तो दौड़ कहां की जाएगी? ट्रैक पे, मैदान में, अखाड़ा में या कोर्ट में? अगर इसको गलत कर दिया तो मुर्गा बनाने में देर नहीं लगेगी मुझे। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ, नहीं तो मुर्गा बनने को तैयार हो जाओ जल्दी से। बी ऑप्शन, मैदान में, ग्राउंड में। जल्दी से बताओ जल्दी, सम्राट का आंसर सही है, बी ऑप्शन। सारे जल्दी से जो भी ऑप्शन बी दे रहे हैं वो मुर्गा बन जाओ। भैया दौड़ कभी भी मैदान में नहीं लगाई जाती है, मैदान में भी एक ट्रैक बना होता है, मैदान में भी एक ट्रैक बना होता है, कहीं भी मैदान में हो या रोड पर हो तो वो बना रहेगा क्या? ट्रैक बना हुआ होगा, तो ट्रैक पर दौड़ होती है। ऑप्शन ए के साथ चलेंगे, ना कि आप मैदान में भागना शुरू कर दोगे, ट्रैक पर भागोगे, ठीक है। चलो ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर ए है, वेरी गुड। चलें आगे, नेक्स्ट। अगला खूबसूरत सा नगमा आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, चिल्ला चिल्ला करके कह रहा है आपसे, क्या कह रहा है? स्पर्श करना धक्का देना, स्पर्श करना धक्का देना। तो इसमें देखिए अब क्या होगा करेक्ट आंसर।
नहीं, लड़कों को मुर्गा बनना है, जितने भी लड़कियां हैं, बहनें हैं हमारी, उनको सबको हाथ खड़े करने ऊपर, ठीक है। और ऊपर हाथ खड़े करके ऐसे आपको जय श्री राम जय श्री राम ऐसे करना है बस। नहीं नहीं मनीष नहीं, केवल तुम्हें बनाएंगे मुर्गा और किसी को नहीं। सबके बटके आज जो है मनीष मुर्गा बनेंगे। इसका आंसर बताओ क्या होगा? स्पर्श करना, स्पर्श करना यानी कि टच का संबंध जो है वो किससे है? पुश, ठीक है। तो आपसे कह रहा है बताइए इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number option number B, speak shout, यानी बोलना चिल्लाना। भाई स्पर्श करना, आप किसी को टच करोगे तो मतलब वो धीरे कर रहे हैं, और अगर आप उसको धक्का दोगे तो तेजी से काम कर रहे हो, और यहीं पे बोलोगे तो धीरे धीरे बोलोगे, और चिल्लाओगे तो पूरा गला आपका बाहर आ जाएगा। तो इसका correct answer option number B है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, देखिए आपसे प्रश्न कह रहा है कि विद्यालय यानी कि स्कूल में विद्यार्थी होते हैं, स्कूल में स्टूडेंट होते हैं, यानी विद्यालय में विद्यार्थी होते हैं, तो आगे आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। जल्दी से बताइएगा इसका आंसर। भाई लाइक कर दें सभी मेरे दोस्त, और डेली आठ बजे क्लास को ज्वाइन कर लिया करें, ठीक है। डेली आठ बजे ज्वाइन कर लिया करें क्लास को, डेली टाइम से आकर के। इसका बताइए क्या होगा, बताओ। हाँ जी, क्या होगा इसका आंसर? बड़ा आसान है, कितना आसान प्रश्न है। इमरान मलिक ने भी आंसर कर दिया, साक्षी ने भी, मनीष ने भी। ए लॉक कर दो। लो भैया हमारा क्या जा रहा है, हम तो ए लॉक कर देंगे क्योंकि ए ऑप्शन करेक्ट है इसलिए लॉक कर देंगे। विद्यालय में विद्यार्थी जाते हैं शिक्षा ग्रहण करने के लिए, और अस्पताल में रोगी जाते हैं रोग से मुक्त होने के लिए, ठीक है। तो ए ऑप्शन के साथ चलेंगे, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। जल्दी से सभी स्टूडेंट एक बार लाइक कर दें सेशन को दोस्त। नेक्स्ट, ये रहा आगे क्वेश्चन, आपसे कह रहा है प्रसिद्ध प्रख्यात से संबंधित है, यानी फेमस इमिनेंट से संबंधित है, तो एंगर यानी क्रोध किससे संबंधित होगा? फटाफट बताइए, क्रोध, जल्दी बताओ क्रोध किससे संबंधित होगा? क्रोध, जावेद खान, ओके, गलत हो गया, कोई नहीं, गलत हो गया तो क्या हुआ। देखिए यहां पर आपको पता है कि प्रसिद्ध का ही समानार्थी शब्द है क्या? प्रख्यात। तो क्रोध का ही, क्रोध का ही समानार्थी क्या होगा?
खुश नहीं, उदास नहीं, शांत नहीं, इसका आंसर होगा गुस्सा। ऑप्शन नंबर चलेंगे हम डी के साथ, फुरार, यानी ऑप्शन नंबर डी गुस्सा। गुस्सा करो या क्रोध करो दोनों समानार्थी हैं, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, वेरी नाइस, जोरदार। अगला खूबसूरत सा प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर लहराते हुए आ चुका है भैया, आंसर कीजिए आप लोग जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 28, फटाफट बताइए क्या होगा आंसर। बांग्लादेश लाइक रिलेटेड टका, तो ग्रीस किससे संबंधित है? ग्रीस। सर 26 का सी क्यों नहीं? अभी चेक करते हैं भैया, छब्बीस, 26 का सी क्यों नहीं? सतीश कह रहे हैं। सतीश आपकी आ, भी बात को समझेंगे हम, चेक करेंगे क्वेश्चन को। ओके चलो, आज हल्की सी पॉज हो रही है, मैं अभी चेक करवाऊंगा इसको। इसके बाद आपकी जो क्लास है वो जियोग्राफी की है, लेकिन Competition Guru ऐप पर है, यूनिवर्स कराएंगे आज। और यूनिवर्स में स्टार को हमने लास्ट क्लास में कर लिया था, आज हम कराएंगे उसमें सौर मंडल, है ना, या फिर और जितनी भी चीजें हमारे यूनिवर्स में है उनको कराएंगे। तो आप लोग सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके फटाफट से एप्लीकेशन पे मूव हो जाइएगा। तो बांग्लादेश टका से संबंधित है, ठीक है, यानी आपको पता है बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो टका है। तो ग्रीस की जो मुद्रा है, जो ग्रीस के जो करेंसी है वो क्या है बताइएगा। Option number A euro, correct answer है, करेक्ट आंसर है, वेरी नाइस। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट आगे आपके सामने क्या करें, देखिए आपसे कह रहा है पानी हाइड्रोजन से हाइड्रोजन ऑक्साइड से संबंधित है, तो सोडियम क्लोराइड किससे संबंधित है? फटाफट आंसर दीजिए इसका। अभी देखेंगे 26 को, आप घबराए नहीं। हाँ सर आपका क्या नाम है? मेरा नाम है सूरज भाई, मेरा नाम है ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह। ठीक है, चलो आप देखिए पानी को हम क्या कहते हैं, H2O कहते हैं पानी को, H2O। H2O का मतलब ही तो होता है हाइड्रोजन ऑक्साइड। तो दोस्तों हम पानी को क्या कहते हैं? पप्पा कहते हैं जब छोटे होते हैं तब ऐसे कहते हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो पानी बोलते हैं, लेकिन जब थोड़ा सा पढ़ लिख जाते हैं तो पानी को हाइड्रोजन ऑक्साइड बोलते हैं। तो उसी प्रकार से हम नमक को, नमक साधारण नमक जो होता है, कॉमन सॉल्ट जो होता है, मैंगो सॉल्ट जो होता है, मैंगो आम से आम नमक, ठीक है, मैंगो नमक को हम क्या कहेंगे, यानी कि साधारण नमक को क्या कहेंगे? Sodium chloride. क्या है इसका फॉर्मूला बताइएगा, जल्दी से बताइएगा इसका फॉर्मूला NaCl। Okay चलिए, वेरी नाइस। तो आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा।
फटाफट आंसर दीजिए, टाइम हो गया आपका। ओहो, एप्लीकेशन पर क्लास का टाइम हो गया है भैया, तो आज हम क्लास को यहीं तक रखेंगे। आप लास्ट क्वेश्चन देखिए और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, सीजी विवेक चौधरी ये नाम से आप सर्च कर लें, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें। और आप लोग जो है अटेंडेंस मार्क कर सकते हैं, जो कि रेगुलर आप 45 क्लासेस में अटेंड करेंगे हमारी, तो आपको एक तोहफा हम देंगे। तोहफा मतलब कुछ ना कुछ नई चीजें प्रोवाइड करवाएंगे। वो क्या होगा वो बाद में ही आकर के डिक्लेयर करेंगे आपकी लाइव सेशन में आकर के। तो आप लोग जैसे ये लिंक यहाँ पर जो है पिन हो रही है एक आपके चैट बॉक्स में, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, तो आप इस पर क्लिक करके अपनी हेलो हाई जो भी इंक्वायरी हो अपने ईमेल आईडी से, 5 सेकंड का काम है, इस काम को कर लीजिएगा क्लास के बाद, ठीक है। ये आपके काफ़ी काम आएगी। और ये हमारा इंस्टाग्राम आईडी है, आप सर्च कर लेना इंस्टा आईडी पे, ठीक है। और एक 26 नंबर का क्वेश्चन बता रहे थे स्टूडेंट, तो उसको देख लेते हैं पहले 26 नंबर को। छब्बीस का सी क्यों नहीं है? देखो आप अगर देखो यहां आपसे क्या कह रहा है कि विद्यालय में विद्यार्थी होते हैं, अगर यहां कहता कि विद्यालय में टीचर होते हैं, शिक्षक होते हैं, तब न्यायालय में न्यायाधीश इसका करेक्ट आंसर होता। तो यहां न्यायालय में कौन जाएंगे? दोषी या जो भी आपके क्लाइंट्स होंगे वो सब जाएंगे न्यायालय में, ठीक है। तो क्योंकि अस्पताल में रोगी जाते हैं तो इसका करेक्ट आंसर ये है। यहाँ स्कूल में अगर टीचर जाते तब आपका करेक्ट आंसर सी हो जाता, ठीक है। ऐसे तो महाविद्यालय में शिक्षक कह सकते हो आप, होटल में प्रधान रसोईया कह सकते हो आप, नहीं, गलत बात है। तो आपका जो लास्ट ये क्वेश्चन था 30 नंबर, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा भाई, ये तो हो गया नेक्स्ट 30 नंबर का, ये इसका। तो रंभाना जो है वो गाय करती है, तो हिनहिनाना कौन करता है? तो घोड़ा करता है, घोड़ा ही तो हिनहिनाता है, तो हॉर्स इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए, जिन स्टूडेंट को दोस्तों अगर हमारी जियोग्राफी की क्लास करनी है तो आप सभी स्टूडेंट जल्दी से मूव हो जाइए एप्लीकेशन पे। 5 मिनट के अंदर अंदर मैं एप्लीकेशन पे लाइव आ रहा हूं, ठीक है। चलो जी, केडी लाइव पर भी पढ़ाते हैं, लेकिन अभी बैच उस पर क्लोज हो गया है, तो नया बैच आएगा तब उस पर पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए, thank you very much, bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम। डेली 8 बजे मुलाकात करेंगे आपसे। आप यहाँ पर हमारे थंबनेल में देख सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, Competition Guru टेलीग्राम पर, ठीक है भाई। ये हमारा डेली का शेड्यूल रहेगा। जिनको रीजनिंग का या GS Special का या यूपी पुलिस का बैच लेना है वो Competition Guru ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर। ऐप पर अब क्लास होगी। आप।